नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल प्यारे किसान भाइयों। सभी किसान भाइयों का kisaanpathshala चैनल में स्वागत। किसान भाइयों, रबी फसलों के अंतर्गत आज हम सरसों के बारे में बात करेंगे। ये अपने एक फील्ड देख पा रहे हैं, बहुत अच्छी कंडीशन के अंदर सरसों है और किसान से भी बातचीत करेंगे। किसान भाइयों, इसमें लगभग प्रथम सिंचाई हो चुकी है, अच्छी कंडीशन के अंदर सरसों है। फ्लोरिंग आप देख पा रहे हो, थोड़े थोड़े है जो फूल भी इस जो है सरसों। और लगभग किसान भाई ने जो 24 अक्टूबर के आसपास बुआई की थी और एक महीने बाद में इसमें सिंचाई कर दी थी। 40-45 दिनों की crop हो चुकी है। किसान से भी बातचीत करेंगे, कौन कौन से फर्टिलाइजर इस्तेमाल किए हैं, कौन सी वैरायटी है, किसान से बातचीत करते हैं। नमस्कार जी, सत श्री अकाल और kisaanpathshala चैनल में आपका स्वागत।
सत श्री अकाल जी, सत श्री अकाल।
सबसे पहले तो अपना परिचय बताइए, नाम।
मेरा नाम रणजीत सिंह बराड़, गांव गुरुसर, तहसील व डिस्ट्रिक्ट हनुमानगढ़, राजस्थान।
तो तो सबसे पहले ये बताइए रणजीत जी, आपने कितने बीघों में है जो सरसों लगा रखी है? बहुत अच्छी कंडीशन में सरसों है,
हमने 25 बीघों में सरसों लगा रखी है।
पच्चीस बीघों में। थोड़ा सा वैरायटी के बारे में बताओ, कौन सी वैरायटी आपने लगा रखी है?
हमने 12 बीघे तो 45 एच एस छियालीस लगाई हुई है जी, और पोइनर की, और 10 बीघों में हमने सात सौ पच्चीस वेराइटी लगा रखी है जी।
हाँ हम्म, वैरायटी लगा रखी है।
हाँ जी,
तो थोड़ा सा ये बताएं, कितने दिनों में सिंचाई कर दी थी आपने, कितने दिनों की फसल थी तब?
हमने लगभग एक महीने की जब फसल हो गई थी उस समय इसकी पहली सिंचाई की थी।
अच्छी कंडीशन में crop है, लगभग चालीस से पैंतालीस दिनों की crop हो चुकी है। तो रणजीत जी ये बताएं भी, आपने बेसल के अंदर शुरुआत के अंदर इसमें कौन सी चीज डाली थी?
शुरुआत में हमने एक थैला इसमें सुपर का डाला था जी।
एक बीघा में?
हाँ जी, एक बीघा में एक थैला सुपर का डाला था।
हम्म,
और बिजाई के समय हमने इसमें सात किलो डीएपी और 600 ग्राम बीज पोइनर, हाँ जी, एक बीघे में पैंतालीस है छियालीस पोइनर और एक बीघे में 600 ग्राम ही 725 और सल्फर साथ में पाँच किलो एक बीघे की डाली थी, दानेदार सल्फर।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बीघे में छह सौ ग्राम। हम्म, दानेदार सल्फर। हम्म,
और उसके बाद जब पहले सिंचाई की थी उस समय 80 परसेंट दो किलो एक, एक बीघे की यूरिया के साथ मिलाकर डाली थी।
यूरिया कितनी डाली?
यूरिया हमने लगभग पंद्रह सत्रह किलो सत्रह किलो के लगभग एक बीघे में डाली थी
पहले ही पानी लगाने से पहले, बाद में कोई यूरिया का प्रयोग नहीं किया?
पानी लगाने से पहले। और बाद बाद में पानी लगाने के बाद में एक हफ्ते बाद में सत्रह किलो यूरिया फिर ऊपर से डाली थी। दो बार में यूरिया डाल दिया।
तो आपकी crop की कंडीशन बहुत अच्छी है। गुआरे वाला बड्डा है ये, पहले यहाँ पर गुआरे की बुआई हुई थी खरीफ में।
हाँ जी, ग्वार था। हाँ जी, उस समय आप देख के गए थे वो ग्वार ग्वार वाली जगह। ग्वार की भी हाइट अच्छी थी, ग्वार की उसकी खाद भी अच्छी बनी, उसकी खाद ग्वार की, और उसका भी हमें बेनिफिट मिला है ग्वार की खाद का भी।
हम्म,
बाकी सरसों की अच्छी है और हाइट भी ठीक है और बाकी इसका पौधे का फैलाव भी अच्छा है और अभी तक कंडीशन बहुत अच्छी है।
कंडीशन बहुत अच्छी है।
हाँ जी।
एक सिंचाई की है आपने, तो crop की कंडीशन तो अच्छी है, फर्टिलाइजर मैनेजमेंट भी आपने अच्छा किया है, ज़मीन भी आपकी ये नहीं कह सकते रेतीली ज़मीन है, कई बार रेतीली ज़मीन होती है वहाँ पर तो सरसों की ग्रोथ कम होती है, शाखाएं भी कम लगती है, फ्लोरिंग स्टेज में आ जाती है।
हाँ जी हाँ जी, एक सिंचाई। हाँ जी हाँ।
अब थोड़ा सा आपको इसमें जो तनागलन है और अल्टरनेरिया ब्लाइट है उनके बारे में, और आगे जो आपकी crop जब फलियों की अवस्था में होती है तो वाइट रस्ट जो बीमारी आ जाती है, तो थोड़ा सा इसमें सावधानी रखने की आवश्यकता है, तो इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताएं है।
ठीक है जी।
पैंतालीस दिनों की crop हुई है तो आप इसमें जैसे थोड़े दिनों बाद में अल्टरनेरिया ब्लाइट है या इसके अंदर है जो आपके तनागलन बीमारी आ जाती है, स्क्लेरोसियम के कारण है जो तनागलन बीमारी आ जाती है, या जो किसान भाई है खेत के अंदर सिंचाई ज़्यादा पानी भर के करते हैं, इसलिए पहली सिंचाई जब भी आप करते हैं किसान भाई सरसों की फील्ड में ज़्यादा पानी खेत में रुकना नहीं चाहिए। ज़्यादा पानी रुकेगा तो उसमें तना गलन है और आर्द्र गलन बीमारी जैसी बीमारियां हैं जो फंगस वाली वो आनी शुरू हो जाती है। तो इससे बचाव के लिए जैविक के अंदर आप किसान भाइयों tricoderma का इस समय प्रयोग कर सकते हैं, बेहतरीन परिणाम मिलेंगे। बीमारी आने के बाद में tricoderma किसी प्रकार का काम नहीं करता है, प्रिवेंशनल हमें स्प्रे करना पड़ता है। तो tricoderma आप ले सकते हो, सौ लीटर पानी के अंदर पाँच सौ एम एल जो लिक्विड वाला आता है वो करोगे तो बेहतरीन परिणाम मिलेंगे। और साथ में इसमें स्यूडोमोनास फ्लोरेसेंस का भी प्रयोग कर सकते हैं। स्यूडोमोनास फ्लोरेसेंस का जब आप प्रयोग करोगे तो ये जो अपने पत्तियां देख रही है, इन पत्तियों के अंदर है जो एपिडर्मिस में चला जाता है, लेयर बना लेता है और ये लगभग चालीस से पैंतालीस दिनों के अंदर इससे रहता है। और ज़मीन के अंदर जो है ग्लूनसिल फास्फोरस है उसको घोलने का काम, बहुत सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट हार्मोन्स अवेलेबल बनाने का काम करता है। जैसे मिट्टी के अंदर गिरेगा, पत्तियों के अंदर ये काफ़ी हद तक है जो कोशिका द्रव्य है पत्तियों के अंदर उसको ये जमने नहीं देता है, जिससे पाले से और स्ट्रेस से भी बचाता है। तो ये आप पहली स्प्रे कर सकते हो। साथ साथ में कॉम्बिनेशन जो आता है एजोस्ट्रोबिन है ग्यारह परसेंट और साथ में tabucanazole उसके अंदर होता है अठारह पॉइंट तीन परसेंट। पिछले टाइम किसानों ने इसके दो स्प्रे किए थे, बेहतरीन परिणाम मिले थे। इसका स्प्रे कर सकते हो आप दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से। जब आपकी crop है वो साठ से पैंसठ दिनों की हो जाए तो तना गलन से है इसमें बचाव हो सकता है। या फिर आप इसमें mancozeb का भी प्रयोग कर सकते हो। शुरुआत के अंदर पहली स्प्रे के अंदर है जो ढाई ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे करोगे तो बीमारियों से हमें निजात मिलेगी। जितनी हम फसल की सार संभाल करते हैं उतने हमें बेहतरीन परिणाम मिलते हैं। अब जो समय है किसान भाइयों, वो जो समय है हमें फसल को देखने का है। एक तो खरपतवार का ध्यान रखें, खेत में जितने ज़्यादा खरपतवार होंगे उतनी ज़्यादा बीमारियां आएगी, इसलिए वीड से रहित हमारा खेत होना चाहिए, क्योंकि बीमारियां सबसे पहले खरपतवार पर आती है, खरपतवार से फिर फसल की पत्तियों पर, पत्तियों के बाद तने पर, फिर फलियों को घेर लेती है, इससे हमारा प्रोडक्शन है जो कम हो जाता है। तो ये आप यदि स्प्रे का प्रयोग करते हो तो आपको बेहतरीन परिणाम मिलेगा, बीमारियों से निजात मिलेगी।
वीडियो आपको किसान भाइयों कैसे लगे, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। जो हमारे नए किसान भाई देख रहे हैं वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि दूसरे किसानों तक भी जानकारी पहुंचे। हमारा उद्देश्य ये होता है टेक्नोलॉजी ज़्यादा से ज़्यादा किसान के पास पहुंचे और उपज उससे अच्छी मिले। यदि हमारा किसान खुशहाल होगा तो हमारा देश खुशहाल होगा। जय जवान, जय किसान, जय भारत।